तो हरियाणा के कई जिलों में घने कोहरे का अलर्ट है। कोहरे के चलते विजिबिलिटी भी कम हो गई है। गुरुग्राम में सुबह नौ डिग्री पारा दर्ज किया गया है। आने वाले दिनों में भी मौसम में बदलाव के अनुमान है और कोहरे से किसानों की फसलों को फायदा पहुंचेगा। तो यह बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। हरियाणा के कई जिलों में घने कोहरे का अलर्ट जारी कर दिया गया है। कोहरे के चलते विजिबिलिटी बहुत कम हो गई है और गुरुग्राम में सुबह नौ डिग्री तापमान दर्ज किया गया है। आने वाले दिनों में भी मौसम में बदलाव के अनुमान देखे जा रहे हैं, लेकिन ये घना कोहरा जो है जितना लोगों के लिए आफत बना हुआ है, ऐसे में किसानों के लिए ये खुशी की खबर है क्योंकि फसलों को फायदा पहुंचेगा। किसानों की तरफ से कहा जा रहा है कि कोहरा अगर पड़ रहा है तो उनकी फसल को अच्छा प्रभाव मिलेगा। तो अक्षय यादव हमारे संवाददाता हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। अक्षय, फिलहाल जहां पर आप हैं वहां की स्थिति कैसी है, वहां किस तरीके से अभी क्या अभी साफ दिखाई दे रहा है या अभी भी कोहरे का असर देखा जा रहा है?
बिल्कुल, मेरे पीछे आप तस्वीरों के अंदर देख सकते हैं कि जो घने कोहरे की जो चादर है वो फिलहाल भी छाई हुई है और दस बज चुके हैं, अभी तक जो सूर्य देवता है उसके जो दर्शन तक नहीं हुए हैं और पीछे जो घना कोहरा है वो दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं जो वाहन चालक है उसकी जो रफ्तार है उस पर भी कहीं ना कहीं ब्रेक लगे हैं और जो कहीं ना कहीं विजिबिलिटी है उसकी वजह से जो वाहन चालक उनको काफी जो समस्या उनका सामना करना पड़ रहा है। वहीं अगर मौसम विभाग की बात करें तो उसके द्वारा जो घने कोहरे का जो अलर्ट है वो आगामी कई दिनों तक उसके लिए जारी किया गया है। वहीं जो ये कोहरा है कहीं ना कहीं जो फसलों के लिए भी फायदेमंद होगा।
हम्म
अगर कृषि विभाग के अधिकारियों की बात करें तो उन, उनके द्वारा बताया गया है कि अगर पाला पड़ता है तो वो जो फसलों के लिए नुकसानदायक रहेगा, लेकिन जो कोहरे की जो चादर है कहीं ना कहीं जो फसलों के अंदर खासकर जो गेहूं की फसल है उसके अंदर जो फूट होती है इस समय उसके अंदर जो जो कोहरे है काफी मददगार साबित होगा।
जी
और ऐसे में जो मौसम विभाग है वो लगातार उसकी तरफ से जो चेतावनी भी जारी की गई है कि कौन कोहरा है वो ज्यादा है, तो ऐसे में जो सावधानी पूर्वक वाहन चलाएं और ऐसे में जो सड़क है उन पर ये जरूरी है कि रिफ्लेक्टर का प्रयोग करें तो या कैट आई का प्रयोग करें या संकेतक की बात करें तो उनका होना अति आवश्यक है, क्योंकि कोहरे के अंदर जो आगे वाला जो व्हीकल है वो दिखाई नहीं देता और फॉग लाइट का प्रयोग करके जो वाहन चालक है कहीं ना कहीं अपने वाहनों का जो प्रयोग है वो करते हुए नजर आ रहे हैं।
जी जी
और मौसम विभाग के जो आदेश है उनके और जो उनके द्वारा जो एडवाइजरी जारी की गई है उनकी बात करें तो कहीं ना कहीं जो ये ठंड है कहीं ना कहीं जो आगे कई दिनों तक जो कपाने का जो कार्य है कहीं ना कहीं वो भी करेगी।
हम्म
जी
अक्षय, अभी जहां पर आप मौजूद हैं वहां पर भी घना कोहरा दिखाई दे रहा है। गुरुग्राम की बात करें तो नौ डिग्री तापमान वहां पर है। अभी जहां पर आप हैं वहां पे अभी तापमान की बात करें तो कितने डिग्री है?
बिल्कुल, मैं महेंद्रगढ़ के अंदर मौजूद हूँ और यहाँ की अगर मैं मौजूदा तापमान की बात करूँ तो लगभग छह डिग्री के करीब जो तापमान है वो बना हुआ है।
जी
और अगर पूरे मैं दिल्ली एन सी आर की बात करूँ तो महेंद्रगढ़ का वो इलाका है जहाँ पर जो गर्मी है वो भी सबसे अधिक पड़ती है और यहाँ पर जो सर्दी है वो भी अधिक पड़ती है, क्योंकि यहाँ की जो बालू मिट्टी है वो जल्दी तो गर्म होती है और जल्दी वो ठंडी हो जाती है।
हम्म जी
तो ऐसे में जो ठंड का जो प्रकोप है महेंद्रगढ़ में काफी दिखाई दे रहा है। तो ऐसे के अंदर यहाँ के लोग है कहीं ना कहीं जो या तो अलाव जलाकर कहीं ना कहीं जो बचाव करते हुए नजर आ गए। खासकर जो ये ठंड है उन लोगों के लिए ज्यादा परेशानी करी जो दो पहिया वाहनों का प्रयोग करते हैं तथा अपना जो कहीं भी आने जाने के लिए उनका उपयोग करते हैं।
हम्म
और वाहन चालकों की अगर बात करें तो सड़क पर लगातार जो आगे वाला व्हीकल है वो दिखाई नहीं देता, तो ऐसे में काफी जो परेशानी है वो भी जो कोहरे के चलते वाहन चालकों भी उठानी पड़ रही है और कहीं ना कहीं इससे जो हादसे हैं उनमें भी बढ़ोतरी जरूर होगी।
हम्म अक्षय, मौसम विभाग की बात की जाए तो अभी कितने दिनों तक इस तरीके की तस्वीरें सामने आती रहेंगी और पारा जो है लगातार तापमान गिरावट देखी जा रही है और भी दिल्ली एन सी आर में भी कई ऐसी तस्वीरें सामने आई जहां पर कई तरीके से अब कोहरा ज्यादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो मौसम विभाग ने क्या कुछ कहा है इसको लेकर कि कब तक इस तरीके की स्थिति बनी रहेगी? जी अक्षय।
बिल्कुल, आगामी पांच दिन की जो एडवाइजरी है वो मौसम विभाग के द्वारा फिलहाल जारी की गई है, उसके अंदर जो अगर मैं तापमान की बात करूं तो न्यूनतम जो तापमान है वो छह डिग्री तक दर्शाया गया है और लगातार उसके अंदर जो गिरावट है वो कई दिनों से दर्ज की जा रही है, क्योंकि दिसंबर का जो महीना है और लगभग चौबीस और पच्चीस तारीख के करीब जो अंतिम जो चरण जो हफ्ता है वो दिसंबर का चल रहा है।
हम्म जी
तो ऐसे में जो जनवरी के जो पहले और दूसरे हफ्ते होंगे इसमें भी जो कोहरे की जो चादर है कहीं ना कहीं जो घनी चादर है वो दिखाई देगी और ऐसे में कहीं ना कहीं जो परेशानी है वो नजर आएगी। अगर इस चादर कोहरे की चादर के साथ जो और जो तापमान में गिरावट आती है तथा पाला पड़ता है तो उससे कहीं ना कहीं जो किसानों की जो चिंता है वो भी बढ़ेगी, क्योंकि फसलों को साफ तौर पर इससे नुकसान होता हुआ नजर आएगा। जी
अक्षय, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी कहा जा रहा था कि किसान इस कोहरे से खुश है, उनकी जो फसल है उसको इससे फायदा भी हो रहा है।
बिल्कुल, जो कोहरे की चादर है उससे जरूर किसानों को जो फायदा मिलता है, क्योंकि कोहरे की चादर से एक तो जो फसल है उसके अंदर जो नमी है वो मिलती है और ऐसे में जो अगर सरसों की फसल की मैं बात करूं तो उसके अंदर अगर ज्यादा जो गर्मी पड़ती है तो उसमें रोग आने शुरू हो जाते हैं।
हम्म जी
तो ऐसे में ये कोहरे की चादर है, इससे जो नमी उसमें आएगी और सरसों के अंदर जो कहीं ना कहीं रोग है उनसे जरूर मुक्ति मिलेगी। लेकिन अगर जो ज्यादा पाला पड़ता है तो पाले की वजह से जो तापमान के अंदर जो ज्यादा गिरावट आती है उसकी वजह से फसलों को नुकसान होगा, इस कोहरे की चादर की वजह से कोई नुकसान नहीं होगा। अगर निरंतर जो तापमान के अंदर गिरावट आती है और पीछे हम देखते हैं कि कई बार जो जीरो डिग्री तक जो तापमान है महेंद्रगढ़ का यहाँ तक पहुंच जाता था और उसके साथ में अगर बारिश होती है तो अभी कहीं ना कहीं अगर मैं दूसरी ओर बात करूं तो जो दोहरी मार है कहीं ना कहीं वो पड़ रही है।
हम्म हम्म जी
एक तो एक तरफ तो जहाँ कोहरा है वही दूसरी तरफ जो प्रदूषण है वो भी जो किसानों और जो आमजन उसके लिए परेशानी का जो सबब बना हुआ है। लगातार जो प्रदूषण की चादर पिछले कई दिनों से जो प्रदूषण है उसके जो कण है वातावरण के अंदर बने, तो उसके बाद ये कोहरे की जो चादर हुई है इससे जो विजिबिलिटी है उसमें काफी जो कमी आई है।
हम्म
ऐसे में जो आमजन भी परेशान है तथा वाहन चालक भी परेशान है। जी।
बिल्कुल, वाहन चालक भी परेशान है, आमजन परेशान है, लेकिन अब कुछ दिनों तक इस तरीके के हालात बनेंगे। बेहद शुक्रिया अक्षय हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी हमें देने के लिए। तो इस वक्त की बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, हरियाणा में कई जिलों की अगर बात की जाए तो अब शहर की बात की जाए सोनीपत की तो दस डिग्री वहां पर तापमान बना है, पानीपत, रोहतक, बहादुरगढ़ में भी। और झज्जर की बात करें तो वहां पर नौ डिग्री तापमान दर्ज किया गया है। जींद, गुरुग्राम, फरीदाबाद में भी दस डिग्री तापमान फिलहाल है। लेकिन देर से आई है दिसंबर की ठंड, ये जरूर कहना होगा। सोनीपत, पानीपत, रोहतक में दस डिग्री और झज्जर की बात करें तो वहां पर नौ डिग्री तापमान है। जींद, गुरुग्राम, फरीदाबाद में भी दस डिग्री तापमान दर्ज किया गया है।